आज ये एग्ज़ाम हुआ है assistant store keeper post code 822 19 सितंबर 2021 को। तो इसकी फुल्ली सोल्व्ड AnswerKey हम देखने वाले हैं। अगर आपने इस एग्ज़ाम को दिया है तो आप ये देखिएगा कि आपके कितने क्वेश्चंस सही हो रहे हैं और कितने नहीं। अदर किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो इन क्वेश्चंस को ज़रूर देखो, क्योंकि यही ट्रेंड चल रहा है आजकल HPSSC Hamirpur Board या फिर आयोग में। पिछले पाँच से दस सालों के फुल्ली सोल्व्ड क्वेश्चन पेपर्स प्राप्त करना चाहते हैं 500 से ज़्यादा, तो व्हाट्सएप कर लेना, आपको पीडीएफ फाइल्स मिल जाएंगी, आपकी अच्छे से तैयारी हो जाएगी इन क्वेश्चन पेपर्स के थ्रू। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, बिजड़ी डेवलपमेंट ब्लॉक जो है कहाँ पे है, किस ज़िले में है हिमाचल प्रदेश के? तो ये दोस्तों आपको हमीरपुर में मिलेगा, ये ऑप्शन सही है। अब नेक्स्ट एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो डेवलपमेंट ब्लॉक्स पढ़ लेना अच्छे से, जो इम्पोर्टेंट हैं। महाराणा प्रताप सागर लेक बहुत ही फेमस है हिमाचल प्रदेश में। पोंग लेक जो है इसी को बोला जाता है। ब्यास नदी के ऊपर बनाया गया है ये पोंग डैम जो है, बीबीएम जो है इसको मैनेज करता है, तो ये भी देख लेना। और कांगड़ा ज़िले में है। उसके बाद रूपा वैली, रूपा वैली आपको कहाँ पे मिलेगी? किन्नौर में मिलेगी। तो इसका सी ऑप्शन सही है। वैली इसको पढ़ के जाओ, एक क्वेश्चन यहाँ से पक्का आ रहा है। एक क्वेश्चन जो डैम्स वगैरह है हिमाचल में वहाँ से पक्का आ रहा है। धारें या फिर जो दर्रे वगैरह होते हैं, चोटियाँ होती हैं, ज़रूर क्वेश्चंस बनते हैं। शीती धार कहाँ पे है, हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में लोकेटेड है? शीती धार आपको मिलेगी कुल्लू में। यहाँ पे सी ऑप्शन सही है। किसी भी क्वेश्चन में कोई गड़बड़ लगे दोस्तों, इंसान हूँ मैं भी, कई बार गलती हो जाती है, लेकिन मैं पूरी कोशिश करता हूँ कम से कम गलतियाँ करने की। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा अगर कोई गलती हुई हो। पोरी फेयर जो है ये किसके द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है, कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये दोस्तों लाहौल स्पीति के लोगों के द्वारा इसको सेलिब्रेट किया जाता है। अगर मुझे ज़रा भी याद हो तो ये बुद्ध धर्म के लोग जो हैं और हिंदू धर्म के, उनके द्वारा लाहौल स्पीति में मनाया जाता है पोरी फेयर। उसके बाद रानी खैरगढ़ी। दोस्तों जब गदर पार्टी हिमाचल में आई थी मंडी में, तो उन्होंने मंडी षड्यंत्र रचाया था। तो उस टाइम रानी खैरगढ़ी जो हैं उन्होंने काफ़ी हेल्प की थी उन लोगों की, गदर पार्टी के लोगों की। तो मंडी सही आंसर होगा। बुशहर प्रिंसली स्टेट के फाउंडर, ये तो काफ़ी पुराना क्वेश्चन बन चुका है, इजी है, भगवान श्री कृष्ण के पुत्र प्रद्युम्न। बुशहर चर्चा में था क्योंकि राजा वीरभद्र सिंह जो हैं उनकी मृत्यु हुई थी, तो ऑब्वियस था कि यहाँ से क्वेश्चन बनेगा। उसके बाद त्रिगर्ता जो है दोस्तों, एक टाइम था तो मुल्तान में इसकी राजधानी हुआ करती थी। त्रिगर्त प्रिंसली स्टेट जो है हिमाचल प्रदेश की इसकी कैपिटल कहाँ? तो नगरकोट, भीमकोट भी इसको बोला जाता है, पजल मत होना। The old name of Baijnath was, तो बैजनाथ जो है दोस्तों यहाँ पे एक जनजाति होती थी किर जनजाति, तो उन्हीं के नाम पर इसका नाम था किरग्राम, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा। उसके बाद दोस्तों लंबा डुग जल विद्युत परियोजना जो है या फिर हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, ये कहाँ पे है? तो ये I think Kangra में है। और नदी पूछी जाए तो ब्यास नदी सही आंसर होगा, ए ऑप्शन सही है। हरि राय टेम्पल, ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है आजकल, तो ज़रूरी नहीं होता दोस्तों कि नए क्वेश्चन ही आएंगे, क्वेश्चन रिपीट भी हो रहे हैं। तो एच पी जी के को अगर आप नॉर्मली देखोगे तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स पढ़ लो, काम चल जाएगा। हरि राय टेम्पल आपको चंबा में देखने को मिलता है, बहुत ही फेमस टेम्पल है यहाँ पे, भगवान विष्णु को समर्पित है ये मंदिर। उसके बाद ये करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है। डी डोस जो है ये एक अटैक हुआ था रिसेंटली, तो ये न्यूज़ में था। ये किस फील्ड से एसोसिएटेड है? साइबर सिक्योरिटी, कंप्यूटर की दुनिया का है ये, तो ये अच्छे से देखो। Which countries National Oceanic and Atmospheric and Administration recently release the new climate normals? तो दोस्तों यूएसए जो है, यूएसए का National Oceanic and Atmospheric Administration जो है इसने रिलीज़ की थी न्यू क्लाइमेट नॉर्मल्स, तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही है। कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड अभी भी क्वेश्चन आ रहे हैं तो अच्छे से पढ़ के जाइए अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। But was the name of the operation recently launched by the Indian armed force to tackle COVID nineteen pandemic? COVID nineteen pandemic जो है उसको टैकल करने के लिए इंडियन आर्म्ड फोर्स जो है उसने दोस्तों एक ऑपरेशन लॉन्च किया था, ऑपरेशन कोजीत, तो आपको ये याद रखना है, सी ऑप्शन सही होगा। बाकी रीजनिंग जो है इसको बाद में डिस्कस करेंगे, जीके वगैरह डिस्कस कर लेते हैं पहले। ये इजी क्वेश्चन है बच्चों वाला, सूर्य प्रकाश द्वारा शरीर को कौन सा विटामिन प्रदान किया जाता है? तो विटामिन डी, यहाँ पे डी ऑप्शन सही है। प्रोटीन और कैलोरी माल न्यूट्रिशन जब होता है, माल न्यूट्रिशन का मतलब होता है कुपोषण, यानी कि जब अच्छी तरह नहीं मिलता है, और कैलोरी जो है इसको आप काउंट कर सकते हैं फूड में, अगर अच्छी मात्रा ना मिले खाना जो होता है और प्रोटीन भी उसमें ना हो तो क्वाशियोरकर एक बीमारी होती है वो हो जाती है, तो डी ऑप्शन इसका सही होगा। उसके बाद बैरोमीटर, बैरोमीटर आप सभी को पता होना चाहिए कि इससे प्रेशर जो है उसको मापा जाता है जो वायुमंडल है उसमें, और बैरोमीटर जो है इसको इन्वेंट किया था टोरिसेली ने, तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा। केमिकल नेम यहाँ पे पूछा गया है क्विक लाइम का, तो क्विक लाइम का रासायनिक नाम यहाँ पे होगा कैल्शियम ऑक्साइड।
दो तरीके के क्वेश्चंस होते हैं दोस्तों, एक फैक्ट बेसिस पर होते हैं और एक आपकी जो समझ है, जो आप कुछ एनालाइज करते हैं उसके बेसिस पर क्वेश्चंस होते हैं। ये एनालिसिस बेसिस पर क्वेश्चन है। In Rigvedic society which of the following was unknown. Unknown कौन सा था? पॉलीगैमी। पॉलीगैमी का मतलब होता है बहुविवाह हो जाता था, राजा महाराजा जो हैं वो ज़्यादा विवाह करते थे। उसके बाद पर्दा सिस्टम, पर्दा प्रथा जो है नहीं होती थी। कभी आप कोई पुराना एक कथा वगैरह देखना कहीं पे, ड्रामा वगैरह, उसमें कहीं भी ऐसा नहीं था, बल्कि उनके कपड़े जो थे वो छोटे हुआ करते थे, महिलाओं के भी और पुरुषों के भी। तो पर्दा सिस्टम था ही नहीं वहाँ पे। पॉलीएंड्री, पॉलीएंड्री बहुपति प्रथा ये भी थी दोस्तों। जैसे आप महाभारत में देख लो, पांचाली कौन थी? द्रौपदी, उनके पांच पति थे। चाइल्ड मैरिज, बच्चों की भी शादी हो जाती थी छोटी ही उम्र में, लेकिन पर्दा सिस्टम जो है ये नहीं था। Next question, the spread of Jainism in Karnataka is attributed to. Karnataka की बात जब भी आपको आए और जैन धर्म की बात आए, श्रवण बेलगोला आपको याद रखना है, जहाँ पे अंतिम दिन अपने गुजारे थे चंद्रगुप्त मौर्य ने, और जैन धर्म जो है उसको स्प्रेड किया था वहाँ पे। Next question, the Chola empire reached its zenith under Rajendra Chola एक, आपको पता होगा इनके बारे में, ये बहुत आगे तक इन्होंने अपना साम्राज्य फैलाया था। तो चोला एम्पायर जो है ये भी इम्पोर्टेंट है। प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन, आपको ये भली भांति पता होना चाहिए। अंग्रेजों और जो आप सिराजुद्दौला जानते हैं नवाब बंगाल के, उनके बीच हुआ था। तो इसमें साथ दिया था अंग्रेजों का मीर जाफर वगैरह ने, और अंग्रेजों ने उसे ही नवाब बना दिया था। तो मीर जाफर सही आंसर होगा। क्वेश्चन पढ़ लेता हूँ पहले, कई बार ऐसे ही सीधा ही बता देता हूँ। Who succeeded Sirajuddaula as Nawab of Bengal after the battle of Plassey? तो सही आंसर जो है दोस्तों Mir Jafar. Next question, who started the Bhoodan movement? Bhoodan movement Vinoba Bhave ji ने शुरू किया था, तो इसका डी ऑप्शन सही होगा। आर्य समाज, आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती जी ने की थी। The Arya Samaj was founded in the year 1875। उसके बाद next question, the total number of members nominated by the president of the Lok Sabha and the Rajya Sabha. अब ये क्वेश्चन बड़ा घुमाया गया था, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नॉर्मल स्टूडेंट्स क्या करते हैं, स्टूडेंट सोचते हैं कि यहाँ पे बात हो रही है किसकी, या तो राज्यसभा की सोच लेते हैं या फिर लोकसभा की सोच लेते हैं। लेकिन दोस्तों आपको ध्यान रखना है दोनों पूछे गए हैं। तो चौदह, बारह राज्यसभा में और दो लोकसभा में, एंड एंग्लो इंडियंस, तो चौदह यहाँ पे सही आंसर होगा, D is right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है the Indian president is. Indian president क्या होता है? नामधारी कार्यपालिका के तहत काम करता है, सिर्फ नाम उसका चलता है, सिग्नेचर उसके होंगे, कोई भी बिल तब पारित होगा, कोई भी काम है तब उसको कंप्लीट होगा, अगर साइन होंगे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के, उसके हाथ में बाकी कुछ भी नहीं है। तो टाइटुलर एग्जीक्यूटिव होता है वो, बी ऑप्शन सही होगा। बयालीसवां संविधान संशोधन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसे लघु संविधान बोला जाता है, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है। The forty second constitution amendment bill was passed in which year? 1976। Indira Gandhi ji ने उस टाइम क्या लगाया था? इमरजेंसी लगाई थी। Next question, temporary tax levied to obtain additional revenue is called. इसका मतलब क्या होता है? सपोज करो कोई टैक्स सिस्टम चल रहा है इंडिया में और कुछ टाइम क्या हो कि मतलब सरकार की कंडीशन अच्छी ना रहे, गरीबी आ जाए सरकार में, तो ये क्या करते हैं, सेस लगाते हैं। जैसे शराब आप आज के टाइम में देखो, पेट्रोल देखो, वहाँ पे सेस लगता है, एक्स्ट्रा टैक्स लग जाता है, तो सेस होता है वो। उसके बाद नेक्स्ट है the major purpose of the price index is to measure changes in, तो बाइंग पावर ऑफ मनी। इसमें क्या होता है, महँगाई जो है, जो इन्फ्लेशन है, वो दिखाई जाती है कि एक टाइम था तो सौ रुपये में कितना सामान आता था और आज के टाइम में सौ रुपये किसी के पास है तो कितना सामान आएगा, तो बाइंग पावर ऑफ मनी यहाँ पे सही होगा। The earth rotates around its axis from, तो आप सभी को पता है जो पश्चिम है उससे पूर्व की तरफ घूमती है पृथ्वी, तभी तो दिन और रात होते हैं, यानी कि जो आप कह सकते हैं सूर्य उगता है वो पूर्व से उगता है और उसका अस्त होता है पश्चिम में। तो यहाँ पे आप देखो west to east, D option. लेकिन दोस्तों दो ग्रह ऐसे हैं जो कहाँ से कहाँ, वेस्ट से ईस्ट से वेस्ट की तरफ घूमते हैं। तो I think एक शुक्र है और दूसरा यूरेनस है या फिर नेपच्यून, मैं थोड़ा सा पजल हूँ इसमें, तो अगर आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो तो बताइए। शुक्र तो मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि शुक्र तो है, लेकिन दूसरा यूरेनस और नेपच्यून में पजल हूँ। In the northern hemisphere currents are deflected to their right due to. Normally पृथ्वी घूमती है तो एक फोर्स वहाँ पे होता है, इसको कोरियोलिस फोर्स हम बोलते हैं, तो इसी के तहत ये सब कुछ होता है, तो बी ऑप्शन इसका सही होगा। Which is not a warm current, मैंने आपको बताया हुआ कई बार कि करंट्स को जरूर पढ़ो, HPSSC यहाँ से क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, सारे पढ़ो अच्छे से। और बेसिकली जो कोल्ड स्ट्रीम्स या फिर कोल्ड करंट्स हैं उनको तो जरूर पढ़ो। गल्फ स्ट्रीम ये दोस्तों ऑब्वियसली वार्म है, क्यूरोशियो जापान वाला ये भी वार्म है, ब्रिटिश कोलंबियन करंट ये भी, लेकिन वेनेजुएला करंट जो है ये आपको कैसा मिलेगा, ये आपको वार्म नहीं बल्कि कोल्ड मिलेगा। जो बेसिकली जो हमारा विषुवत रेखा है वहाँ से कोई भी अगर करंट आता है उसके नज़दीक तो वो वार्म होता है, लेकिन जो नॉर्थ पोल, साउथ पोल यहाँ से आते हैं करंट्स, वो कोल्ड होते हैं। तो ये कंसेप्ट है। Which state has abundant black soil? तो कपास जो है, कपास की खेती काफ़ी होती है महाराष्ट्र में और काली मिट्टी जो है इसके लिए उपजाऊ होती है, तो महाराष्ट्र आंसर है। Which is not a rabi crop? तो राबी मतलब जो सर्दियों में उगाई जाती हैं। राइस कब उगाया जाता है? ये दोस्तों बरसात में उगाया जाता है, पानी काफ़ी अच्छा चाहिए होता है इसके लिए, तो ए ऑप्शन सही है। बाकी इंग्लिश और जो भी हैं इनको हम TELEGRAM के ऊपर सोल्व करके डाल देंगे। तो TELEGRAM चैनल जो है 95 HP STUDIES, उसको ज्वाइन कर लेना। शाम तक आपको वहाँ पे सोल्व्ड ये क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा और पिछले पाँच से दस सालों के फुल्ली सोल्व्ड क्वेश्चन पेपर चाहिए ऑफिशियल AnswerKey के अकॉर्डिंग, तो आप व्हाट्सएप ज़रूर कर लेना। अगर इनको अच्छे से पढ़ोगे, 500 के आसपास क्वेश्चन पेपर्स हैं, तो छोटे मोटे एग्जाम्स जो हैं, क्लरिकल के एग्ज़ाम हो गए, क्लास चार के एग्ज़ाम, इनको क्रैक करने में बहुत ही आसानी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय हिमाचल।